Hello students, welcome to Jarvis Campus. हमने हमारे लास्ट वीडियो में देखा कि कैसे पूरे यूरोप में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो रहा था और उस रीज़न की वजह से इंडिया में नेशनलिज्म डेवलप हो रहा था। लोग रिवॉल्ट कर रहे थे मगर फेल हो गए थे, इसलिए उन्हें एक नया लीडर चाहिए था और उस नए लीडर का एक नया मोड ऑफ रिवॉल्ट चाहिए था। ये जो नए लीडर थे ये थे महात्मा गांधी और इनका जो नया मोड ऑफ रिवॉल्ट था ये था सत्याग्रह। महात्मा गांधी जनवरी 1915 में इंडिया आते हैं। वो कहाँ से आते हैं? वो आते हैं साउथ अफ्रीका से। वहाँ पर वो अपने लॉयर की प्रैक्टिस कर रहे थे और वो अपने साथ लाते हैं सत्याग्रह का कॉन्सेप्ट। महात्मा गांधी ने साउथ अफ्रीका में भी सत्याग्रह किया था रेसिज्म के अगेंस्ट। रेसिज्म यानी काले गोरे का भेदभाव जो साउथ अफ्रीका में बहुत ज़्यादा चलता था और महात्मा गांधी खुद भी इसके शिकार हुए थे, इसलिए उन्होंने रेसिज्म के अगेंस्ट में सत्याग्रह किया था जिसमें वो सक्सेसफुल हुए थे। और इसी कॉन्सेप्ट को यानी सत्याग्रह के कॉन्सेप्ट को अब वो लाए थे इंडिया में, ताकि इंडियंस जो थे वो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में लड़ सकें और उनसे आज़ादी पा सकें। तो अब ये देखते हैं कि भाई सत्याग्रह का मतलब क्या था। तो सत्याग्रह दो वर्ड से बना हुआ है, सत्य यानी ट्रुथ, आग्रह यानी टू होल्ड फर्म, यानी सत्य को हमेशा पकड़े रहो, उसके साथ चलो। अगर देखा जाए तो सत्याग्रह का जो मेन कॉन्सेप्ट था, satyagraha basically emphasised on the power of truth and search for the truth, यानी सत्य के लिए चलो और सत्य के साथ चलो हमेशा। सत्याग्रह की फिलॉसफी ये थी कि महात्मा गांधी ये मानते थे कि अगर आप सत्य के साथ हो और नाइंसाफी के खिलाफ लड़ रहे हो तो आपका जो ऑपरेसर है यानी जो आपके ऊपर जुल्म कर रहा है उसको आपको मारने की ज़रूरत नहीं है। आप उसे सिर्फ ये बताओ कि वो गलत है, उसकी आत्माओं तक सत्य पहुंचाओ, जिसके बाद अगर उसकी आत्माओं तक सच पहुंच गया तो वो अपने आप वो बुरी चीज़ें छोड़ देगा। और इसके लिए आपको कोई भी वायलेंस की या मारपीट की ज़रूरत नहीं है। और यही फिलॉसफी थी सत्याग्रह की जो महात्मा गांधी अपने साथ लाए थे। महात्मा गांधी का मानना था कि सत्याग्रह की हेल्प से हमें ब्रिटिशर से आज़ादी मिल जाएगी, वो भी बिना किसी वायलेंस के, बिना किसी मारपीट के, ना कोई मरेगा और ना कोई मारेगा। महात्मा गांधी जब पहले आए तो पहले साल उन्होंने कुछ नहीं किया, यानी कि वो पूरे इंडिया घूमे। उन्होंने देखा कि ब्रिटिशर्स किस तरह अलग-अलग इंडियंस पे या दूसरे इंडियंस पे भेदभाव कर रहे हैं, उन्हें उनके ऊपर किस तरह का जुल्म कर रहे हैं। उन्होंने ये भी देखा कि कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स हैं जिससे इंडियंस सफ़र कर रहे हैं और उनसे किस तरह लड़ा जा सकता है। हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि महात्मा गांधी ने इंडिया में अपना पहला सत्याग्रह कहाँ किया और क्यों किया था। Thank you.